ruskinbond की एक बहुत ही फेमस किताब है टाइम स्टॉप्स एट shamli और इसमें 21 कहानियों का कलेक्शन है दोस्तों। और इन्हीं 21 कहानियों में से एक स्टोरी है the room of many colours. यह स्टोरी सुपरस्टिशन पर बेस्ड है दोस्तों। जो प्रिंसेस है वह यह बिलीव करती है कि उसका प्रेमी जो कि मर चुका है वह इस जन्म में हरे सांपों के रूप में आया है और इसीलिए वह महल के आसपास जितने भी हरे सांप वह देखती है उसे मारने से इनकार करती है और सबको रोकती है। चलिए देखते हैं कहानी क्या है। इससे पहले हम लोग जान लेते हैं ruskinbond के बारे में। एक शॉर्ट स्टोरी राइटर और एक नॉवेलिस्ट के रूप में विख्यात ruskinbond का जन्म 1934 में हिमाचल प्रदेश में हुआ था। एजुकेशन इंग्लैंड में लेने के बाद, एक छोटी सी सर्विस मुंबई और दिल्ली में देने के बाद उन्होंने मैसूर में रहने का फैसला किया और यहीं से उन्होंने एक नॉवेलिस्ट और एक शॉर्ट स्टोरी राइटर के रूप में अपने करियर को स्टार्ट किया था दोस्तों। एक शॉर्ट स्टोरी राइटर के रूप में वो मुल्क राज आनंद, राजा राव और आर के नारायण से काफ़ी प्रभावित थे दोस्तों। वैसे तो उन्होंने अपने लाइफ में काफ़ी अवार्ड जीते हैं, लेकिन साहित्य अकादमी अवार्ड 1992 में, पद्मश्री अवार्ड 1999 में और पद्म भूषण जो कि 2014 में उन्होंने प्राप्त किया था। तो चलिए देखते हैं इनकी एक short story the room of many colours. मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक कुमार और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस स्टोरी में मेन कैरेक्टर्स के रूप में खुद ruskinbond है। 4 साल की उम्र में ही उनके माता और पिता एक दूसरे से अलग हो गए थे और तब से ruskinbond अपने फादर के साथ एक महल में रहते थे। ruskinbond के फादर एलाइट वर्ग के स्टूडेंट्स को पढ़ाने का काम करते थे, यानी अमीर लोगों के बच्चों को पढ़ाने का काम करते थे। हालांकि ruskinbond को अपने फादर से कोई शिकायत नहीं थी। जिस प्रकार के भी अनाड़ी प्रश्न क्वेश्चंस उनके माइंड में चल रहे होते थे, उनके फादर ज़रूर उनका रिप्लाई करते थे। तो इस प्रकार से उनका लाइफ चल रहा था दोस्तों। जिस पैलेस में वो लोग रहते थे ruskinbond और उसके फादर, उसी में एक आया रहती थी जो कि ruskinbond का ख्याल रखती थी और उसी में एक था गार्डनर जिसका नाम था दुखी। वह महल के लोगों के लिए किसी भी अगर महल में किसी प्रकार का कोई ओकेज़न हो रहा हो, कोई पार्टी वगैरह हो रहा हो, तो उस महल को अपने फूलों से अच्छे तरीके से सजा देता था। ruskinbond के फादर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने चले जाते थे और ruskinbond गार्डन में इधर उधर घूम करके अपना टाइम स्पेंड किया करते थे दोस्तों। उस महल का जो गार्डनर था दुखी, वह किसी ओकेजन पर ही गुलदस्ता बनाता था या महल को तैयार करता था, सजाता था। लेकिन एक बार उसने बिना किसी ओकेज़न के ही एक गुलदस्ता तैयार किया और उसने ruskinbond को बुलाकर कहा कि क्या तुम यह राजकुमारी को दे सकते हो। 7 साल के ruskinbond इस काम को करने के लिए तैयार हो गए। करीब 22 सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद वे राजकुमारी तक पहुँचे और उन्होंने उस गुलदस्ते को राजकुमारी को सौंप दिया। धीरे धीरे ruskinbond और प्रिंसेस के बीच दोस्ती बढ़ने लगी और धीरे धीरे ruskinbond उनके कमरे तक भी जाने लगे। ruskinbond ने देखा कि राजकुमारी के कमरे में कई प्रकार की खिड़कियां हैं और हर खिड़कियों में अलग-अलग कलर के शीशे लगे हुए हैं। इन रंग बिरंगी खिड़कियों के शीशे को देख करके ruskinbond के मन में काफ़ी सारे सवाल उठ रहे थे।
और इसलिए ruskinbond ने उस प्रिंसेस को पागल करार दिया। प्रिंसेस में एक ख़ास बात यह थी कि वह किसी से मिलना जुलना ज़्यादा पसंद नहीं करती थी, बस अकेले कमरे में बैठ करके अपने प्रेमी के याद में खोई रहती थी। इन सारे सवालों के जवाब जानने की इच्छा ruskinbond में काफ़ी थी, इसलिए उसने अपने फादर से पूछने का फैसला लिया। उनके फादर ने बताया कि प्रिंसेस को एक नॉर्मल गार्डनर से प्यार हो गया था, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, तो इसी की याद में प्रिंसेस हमेशा खोई रहती है। जब यह बात ruskinbond ने सुनी तो उसे आश्चर्य हुआ कि कहीं यह दुखी ही तो नहीं। तो उनके फादर ने कहा कि इसके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं। इन सवालों को लेकर के ruskinbond वह क्रिश्चियन आया के पास गई कि शायद उसे कुछ इस बारे में मालूम हो, लेकिन आया ने भी इन सब बातों को बताने से इनकार कर दिया, क्योंकि महल की बात थी, अफवाह फैलने का डर था। तो आखिर वह गार्डनर कौन था जिसके याद में प्रिंसेस इतना खोई रहती है, इस बात का पता ruskinbond को कभी भी नहीं चल पाया। और दोस्तों, प्रिंसेस इस बात में भी काफ़ी ज़्यादा बिलीव करती थी कि जो उसका प्रेमी मर गया है वह इस जन्म में हरे सांप के रूप में आया है, जन्म लिया है, और इसीलिए वह जब भी महल के आसपास या महल में हरे सांपों को देखती थी तो वह किसी को भी मारने से रोकती थी। दोस्तों, समय बीतता गया और समय बीतने के साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध भी प्रारंभ हो गया था। उसमें ब्रिटिश आर्मी को रॉयल एयरफोर्स बोला जाता था और उसमें ruskinbond के फादर को भी जाना था। तो इस प्रकार से ruskinbond के फादर रॉयल एयरफोर्स में ज्वाइन हो गए और जो ruskinbond थे वो अपनी दादी के घर देहरादून शिफ्ट हो गए। तो अपने दादी के घर से ही अपने बेसिक स्टडी को कंप्लीट किया और इस प्रकार से, जैसा कि मैंने पहले बताया कि इंग्लैंड में स्टडी किए, उन्होंने काफ़ी सारी सेवाएं मुंबई और दिल्ली में दी, उसके बाद मसूरी में आकर के शिफ्ट हो गए और उसके बाद से एक शॉर्ट स्टोरी राइटर के रूप में, एक नॉवेलिस्ट के रूप में अपने करियर को स्टार्ट कर दिया। तो दोस्तों, यही थी आज की स्टोरी। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।